नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर शंकर चौधरी स्वागत करता हूं आपका राजस्थान सरकार और vedanta के सी एस आर इनिशिएटिव कक्षा में, जिसके टेक्निकल पार्टनर है mission gyan. मुझे उम्मीद है आप सभी लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे और आपका अध्ययन कार्य भी सुचारू तौर पर जारी होगा। और हमारे द्वारा जितने भी वीडियोज़ आप तक पहुंचाए जा रहे हैं सभी आपको अच्छी तरह से समझ में आ रहे होंगे। बावजूद इसके यदि फिर भी कोई समस्या हो तो आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को बार-बार दो दो तीन तीन बार उनको पढ़िएगा ताकि आपकी जो समस्या है उनका समाधान हो सके। साथियों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, आज हम पढ़ेंगे क्षितिज, जो आपके पाठ्य पुस्तक का नाम है। और क्षितिज का मतलब क्या होता है? जहाँ धरती और आसमान मिलते हुए दिखाई देते हैं उस भाग को क्षितिज कहा जाता है। कक्षा नौ है, पाठ संख्या ग्यारह है और आज हम पढ़ेंगे सवैये। ये सवैया एक छंद है जो ब्रज का सबसे महत्वपूर्ण छंद माना जाता है। और जो सवैया छंद है इसके ग्यारह भेद माने गए हैं, बाईस से लेकर छब्बीस तक इसमें वर्ण होते हैं। काव्य खंड हम पढ़ेंगे यानी पद्य पार्ट है ये, और भाग एक है, ये आपके सर का नाम है और लेखक का नाम है, कवि का नाम है रसखान। और ये रसखान जी भी आपकी तरफ देख रहे हैं। करें शुरुआत। हाँ, रसखान का व्यक्तित्व और कर्तृत्व से क्या तात्पर्य है कि रसखान जी का व्यक्तित्व का मतलब होता है जीवन परिचय। इनका जीवन परिचय क्या है, कहाँ इनका जन्म हुआ, कहाँ इनका निधन हुआ, और कर्तृत्व में आती है इनकी कौन-कौन सी रचनाएं हैं। हिंदी साहित्य के कृष्ण भक्त कवि, बिल्कुल हिंदी साहित्य के कृष्ण भक्त कवि मतलब भगवान कृष्ण के बहुत बड़े भक्त थे, उपासक थे। रसखान का मूल नाम सैयद इब्राहिम था। इनका घर का नाम या मूल नाम सैयद इब्राहिम था। उनका जन्म सन 1548 ईस्वी के आसपास मुगल राजवंश से संबंधित एक प्रतिष्ठित पठान परिवार में हुआ था। जी हाँ, मुगल राजवंश से संबंधित एक पठान परिवार था जहां आपका जन्म हुआ था और ये परिवार दिल्ली के आसपास निवास करता था। मूलतः मुसलमान होते हुए भी ये जीवन भर कृष्ण, मूलतः मुसलमान होते हुए भी ये जीवन भर कृष्ण की भक्ति में डूबे रहे। मुसलमानों का कृष्ण की भक्ति से कोई ताल्लुकात नहीं होता, लेकिन जिंदगी भर ये भगवान कृष्ण के चरणों में अपने आप को समर्पित रखे। इनकी भगवत भक्ति को देखकर गोस्वामी विठलनाथ जी ने इन्हें अपना शिष्य बना लिया। इसका मतलब बात साफ है कि रसखान के शिष्य गुरु का नाम क्या था? विठलनाथ जी। कहते हैं कि उन्हें श्रीनाथ जी के मंदिर में कृष्ण के साक्षात दर्शन हुए थे। ऐसा भी कहा जाता है कि रसखान को भगवान श्री कृष्ण के साक्षात दर्शन श्रीनाथ जी के मंदिर में हुआ था।
तभी से वे ब्रज भूमि में रहने लगे। ब्रज भूमि, ब्रज का मतलब होता है चारा गांव की भूमि को ब्रज भूमि कहते हैं। और फिर आजीवन वहीं रहे। सन 1628 ईस्वी के आसपास इनका निधन हो गया, यानी 1628 के आसपास ये इस दुनिया से रुखसत हो गए। हाँ, कौन कौन सी इनकी रचनाएं हैं? तो सुजान रसकान और प्रेम वाटिका। प्रेम वाटिका में प्रेम विषयक दोहे हैं। जो प्रेम वाटिका ग्रंथ है इसमें तो प्रेम के विषय से संबंधित दोहे हैं, तथा सुजान रसकान में कृष्ण प्रेम पर कवित और सवैया। कवित भी एक छंद है जिसमें साथियों 31 से लेकर 33 तक वर्ण होते हैं और सवैये में 22 से लेकर 26 तक वर्ण होते हैं। साहित्यिक रचनाएं, ये पढ़ने से पहले आपको जानना पड़ेगा कि ये शब्द बना कैसे। तो इसमें मूल शब्द है साहित्य और इसमें हम लगाएंगे एक, साहित्य प्लस एक से साहित्यिक बनता है। रसकान की काव्य रचना का विषय कृष्ण भक्ति। वे कृष्ण से संबंधित प्रत्येक वस्तु पर मुग्ध है, प्रसन्नचित है। कृष्ण का रूप सौंदर्य, वेशभूषा, भगवान कृष्ण की मुरली, बाल क्रीड़ाएं उनकी अभिव्यक्ति के आधार हैं। उन्हें कृष्ण की जन्मभूमि, ब्रज का यमुना तट, वहां के वन बाग, पशु पक्षी, पर्वत, नदी, तड़ाग का मतलब तालाब होता है, तड़ाग का मतलब होता है तालाब आदि से अगाध प्रेम था, बहुत ज्यादा प्रेम था। वे उसी व्यक्ति का जीवन सफल मानते हैं जो कृष्ण की भक्ति में डूबा हो। अन्यथा इस दुनिया में लोगों का जीवन लेना या जीवन प्राप्त करना धन्य नहीं है। कृष्ण के सिवाय उन्हें इस संसार में कुछ अच्छा नहीं लगता। जो भी कुछ अच्छा लगता है वो भगवान श्री कृष्ण लगते थे। रसकान की बात हम कर रहे हैं। उनका प्रेम अत्यंत पवित्रता, निश्चल प्रेमता और अनुग्रह प्रधान है। उनकी रचनाओं में उनकी भक्ति, प्रेम की तन्मयता, भाव विहलता यानी भाव में बह जाना, भावुकता, जी हाँ भावुकता और तल्लीनता देखते ही बनती है। कुल मिला के बहुत ही भावुक प्राणी थे और तल्लीन शब्द बना है तत् प्लस लीन, जी हाँ तत् प्लस लीन प्लस ता, तल्लीनता देखते ही बनती है। भाषा शैली कौन सी थी? रसकान अपनी सुमधुर, बहुत मधुर बात करते थे, सरल, सरस, रसयुक्त ब्रज भाषा, यानी जो मथुरा गोवर्धन के आसपास बोली जाती है, के लिए प्रसिद्ध है। तो रसखान की भाषा कौन सी थी? ब्रज भाषा। ये हर पद्य के बारे में आपको लिखना है। हर पद्य में जब हम विशेष बात करेंगे तो इन शब्दों का उल्लेख करना जरूरी हो जाएगा। आ, उनकी भाषा में कई शब्दों में आडंबर नहीं है, कोई दिखावा नहीं है, कई अलंकारों की भरमार नहीं है। उनके शब्दों में झरना सा मधुर प्रवाह है, बहाव है। मुहावरों के प्रयोग ने उनकी वाणी को मधुर बना दिया है। रसखान के काव्य जैसी सहजता और प्रवाह और कहीं मिलना दुर्लभ है, कठिन है। कवित और सवैया तीनों छंदों पर उनका पूरा का पूरा अधिकार है। वास्तव में रसखान रस की एक खान है। अब इनके कौन-कौन से पद है ये भी मैं आपको डिटेल से समझा देता हूं। मानस हो तो वही रसकानी। हर परिस्थिति में रसखान भगवान श्री कृष्ण का अनन्य सामीप्य चाहते हैं, वो उनके निकट रहना चाहते हैं। मानस हो तो वही रसकानी, बसो ब्रज गोकुल गांव के गवारन, जो पशु हो तो का बस मेरो, चरो नित नंद की धेनु मजारन, पाहन हो तो वही गिरी को, जो कियो हरि छत्र पुरंदर धरन, जो खग हो तो बसेरो करो, मिली कालिंदी कुल कदम की डारन। पहले कठिन शब्दार्थ समझ लीजिएगा। मानुष का मतलब मनुष्य हो जाएगा, गवारन का मतलब होता गवाड़ों के साथ साथ। कहा बस इसमें मेरा क्या बस है, कहा बस का मतलब मेरा क्या बस है, ठीक है। चरो यानी मैं चरूं, उनके साथ चरूं। नित्य यानी हमेशा ही। धेनु का मतलब गायों के, मजारन का मतलब होता मध्य में। पाहन यानी पत्थर हो तो उसे गिरी, गिरी का मतलब हो जाएगा पर्वत का। जो कियो हरि छत्र, छत्र का मतलब छाता, छत्र का मतलब छाता, पुरंदर का मतलब इंद्र, धारण यानी धारण किया था। और जो खग यानी पक्षी हो तो बसेरो करो, मिली कालिंद कुल कदम की डारिन। रसखान क्या कह रहे हैं इन पंक्तियों में पहले समझिएगा। इस सवैये में रसखान प्रार्थना कर रहे हैं कि वह हर जन्म में ब्रज भूमि में रहना चाहते हैं, यानी जहां भगवान श्री कृष्ण रहते हैं, रहते थे, वहीं कौन रहना चाहते हैं? रसखान भी उसी ब्रज भूमि में रहना चाहते हैं। देखिएगा, कवि रसखान कह रहे हैं कि मानुष हो तो वही रसकानी, कि हे भगवान अगर मैं अगले जन्म में मनुष्य बनूं तो वही रसकानी तो मैं कहाँ जन्मूं? ब्रज भूमि में ही जन्मूं। बसो ब्रज गोकुल गांव के गवारन, तो मैं गोकुल के गांव के गवालियों के बीच में जो गायें चराते उनके बीच में जाकर मैं बसूं। यदि भगवान आप मुझे अगले जन्म में मनुष्य जीवन देते हैं तो मैं ब्रज के गांव के गवालों के मध्य जाकर बसने वाला एक गवाला बनूं। जो पशु हो तो का बस मेरो, अगर मान लीजिए मैं मनुष्य नहीं बन पाया और मान लीजिए अगले जन्म में मैं पशु बन जाऊं तो इसमें का बस मेरो, इसमें मेरा कोई भी बस नहीं है। चरो नित नंद की धेनु मजारन, और यदि गाय बन जाऊं तो मैं वह गाय बनना चाहता हूं जो हमेशा ही नंद बाबा के धेनु यानी गायों के मजारन यानी मध्य चरने वाली एक गाय बनूं। पाहन हो तो वही गिरी को, और मान लीजिए मैं गाय भी नहीं बन पाया, मनुष्य भी नहीं बन पाया, पाहन हो तो वही गिरी को, अगर मान लीजिए मैं पहाड़ बन गया तो वही गिरी का, उसी पर्वत का मैं पत्थर बनना चाहता हूं। पाहन हो तो यानी पत्थर बन जाऊं तो उसी गिरी यानी उसी पर्वत का बनूं। जो कियो हरि छत्र पुरंदर धारण, जिसको भगवान श्री कृष्ण ने जो कियो हरि यानी कृष्ण ने छत्र यानी छाते के रूप में पुरंदर धारण, इंद्र ने क्या कर लिया था, धारण कर लिया था। ऐसे पर्वत का मैं एक पत्थर बनना चाहता हूं जिसे छाते के रूप में पुरंदर धारण यानी इंद्र ने क्या कर लिया था, धारण कर लिया था। जो खग हो तो बसेरो करो, और मान लीजिए खग यानी मैं पक्षी बन जाऊं तो बसेरो करूं, तो मैं वहां निवास करूं, वहां रहूं। मिली कालिंदी यानी यमुना नदी के कुल यानी किनारे पर कदम की डारी, कदम नामक वृक्ष की डालियों पर मैं बैठा रहूं। यमुना नदी के किनारे कदम की डालियों पर बैठने वाला मैं पक्षी बनूं, पत्थर बनूं तो मैं उस पहाड़ का बनूं जिसे इंद्र ने धारण कर लिया था। यदि मैं पशु बनूं तो नंद बाबा की गायों के मध्य चरने वाली गाय बनूं। यदि मनुष्य बनो तो नंद ब्रजभूमि में जो गवाले रहते हैं उनके बीच में जाकर रहने वाला एक गवाला बनूं। भाषा ब्रज भाषा है, विशेष में क्या लिखेंगे, भाषा ब्रज भाषा है। नंबर दूसरी बात क्या है, भगवान श्री कृष्ण के प्रति बहुत ज्यादा श्रद्धा और समर्पण का भाव यहाँ मुसलमान होते हुए भी रसखान के हृदय में स्थायी रूप से विद्यमान है।
नंबर दो है, या लकुटी अर कामुरिया पर राज तिहु पर को तजी डारूं, आटो सीधी नौ निधि के सुख नंद की गाय चराए बिसारो, रसकान कबो इन आकंसो बरज के बन बाग तड़ाग निहारो, कौटिक एक कलदूत के दाम करिल के कुंजन ऊपर वारो। रसकान क्या कह रहे हैं सुनिएगा। या लखुटी और कामरिया पर, इससे पहले कठिन शब्दार्थ देख लीजिएगा। लखुटी का मतलब होता लाठी, कामरिया का मतलब होता कंबल पर, पुर का मतलब नगर, तजी डारो यानी मैं त्याग दूं, आटू सिद्धियां और नौ निधियां, बिसारो का मतलब क्या है, भूल जाऊं, कबो यानी कब, तड़ाग यानी तालाब को, निहारो यानी देखूं, कोटिक यानी करोड़ों, कलदूत यानी सोने के, दाम यानी घर, कुंजन यानी लताओं के घर, वारो यानी मैं न्योछावर कर सकता हूं। कृष्ण प्रेम में मग्न गोपी श्री कृष्ण की सारी वेशभूषा धारण, धारण करने को तत्पर है। यही इस छंद में प्रस्तुत किया गया है। इस छंद में इसी बारे में प्रस्तुत किया गया है। देखिएगा, या लखोटी और कामरिया पर, कि मैं भगवान श्री कृष्ण बनना चाहता हूँ। भगवान श्री कृष्ण की हर चीज मुझे बहुत अच्छी लगती है। इनकी लकड़ी और यानी और कामरिया यानी कंबल पर अगर मुझे मिल जाए, इनकी लाठी और कंबल यदि मुझे मिल जाए तो राज तेओपुर को तजी डारो, मैं तीनों लोगों का राज भी त्याग सकता हूं, छोड़ सकता हूं। आठों सिद्धि, आठों जो सिद्धियां हैं, नौ निधि और नौ जो निधियां हैं, आठ सिद्धि में अणिमा, गरिमा, लघिमा, महिमा ये आती है। नौ सिद्धियों में क्या क्या आता है? ईशित्व, वशित्व, ये सिद्धियां हैं। आठ सिद्धि, नौ निधियां, ईशित्व वशित्व के सुख नंद की गाय चराए विसारो। अगर मुझे नंद बाबा की गायें चरानी मिल जाए तो मैं आठ सिद्धि और नौ निधियों के सुख को भी नंद बाबा की गायों को चराने के लिए विसारो भूल सकता हूं। बशर्त मुझे नंद बाबा की गायें चराने का मौका तो मिले। रसकान कबो इन आंखन से, रसकान कह रहे हैं कि कब मैं अपनी इन आंखों से ब्रज के वन, वन यानी जंगल, बाग, वन बाग यानी जंगल, तड़ाग यानी तालाबों को निहारो यानी देखूंगा। मैं अपने नेत्रों से, मैं अपने नेत्रों से ब्रज के वन बाग और तालाबों को देखना चाहता हूं।
कोटिक एक कलदोत के दाम, कोटिक करोड़ों, कलदोत यानी सोने के दाम, करोड़ों सोनों के दाम को भी मैं करील, करील का मतलब होता है एक वृक्ष के कुंजन, कुंजन यानी लताओं के घर पर ऊपर वारो यानी वार सकता हूं। अगर मुझे करील के कुंजन मिल जाए तो मैं करोड़ों सोने के दाम को भी उनके ऊपर न्योछावर कर सकता हूं। दाम का मतलब घर को, करोड़ों सोने के घरों को भी मैं उन किसके ऊपर, करील के कुंजन यानी लताओं के घर पर वारो यानी न्योछावर कर सकता हूं। फिर एक बार सुनिएगा, अगर मुझे लकड़ी और कामड़ी मिल जाए तो मैं तीनों लोगों के सुख को क्या कर सकता हूं, त्याग सकता हूं। आठ सिद्धि और नौ निधियों के सुख भी को भी मैं नंद की गाय चराने पर त्याग सकता हूं। रसकान कबो इन आंखन सो, कवि रसकान कह रहे हैं कि कब इन आंखों से ब्रज के वन बाग तड़ाग नियारो, कि कब मैं अपनी आंखों से ब्रज भूमि के जंगल और तालाबों को देखूंगा। कोटिक एक कलदोत के दाम, सोने से बने हुए दाम यानी घरों को भी मैं करील नामक वृक्ष की लताओं के घर के ऊपर वार सकता हूं। यदि मुझे ये मिल जाए तो सोना चांदी मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। पूरे की पूरी में भाषा क्या है, ब्रज है। शैली बहुत साधारण है। भगवान श्री कृष्ण के प्रति अनन्य श्रद्धा और समर्पण का भाव है। रस की बात करेंगे तो भक्ति रस है। कौन सा रस है? भक्ति रस। अगर गुण की बात करें तो प्रसाद गुण है। नंबर नेक्स्ट देखिएगा क्या कहना चाहते हैं। मोर पका उर्स, मोर पखा सिर ऊपर राखियो, गुंज की माल गरे पहरोगी, ओडी पितंबर ले लकुटी बन, गोदन ग्वारिन संग फिरोगी। बाव तो वही मेरो रसकान सो, तेरे कहे सब स्वांग करोगी। या मुरली मुरलीधर की अदरान धरी अदरा न धरोगी, अदरान धरी अदरा न धरोगी। समझ में आ गई? यहां भी मैं आपको समझा देता हूं। पहले इसमें क्या लिख रखा है, कृष्ण प्रेम में मग्न गोपी श्री कृष्ण की सारी वेशभूषा धारण करने के लिए तत्पर यानी तैयार है। यही इस छंद में प्रस्तुत हुआ है। वो कह रही है गोपी कि मोर पखा सिर ऊपर राखियो, मोर पखा यानी मोर के पंखों से बना हुआ मुकुट मैं सिर के ऊपर रखूंगी।
मोर पखा सिर ऊपर राखियो, मोर के पंखों से बना हुआ मुकुट मैं अपने सिर के ऊपर रखूंगी। गुंज की माल गरे पहिरोगी, और मैं क्या करूंगी, गुंज का मतलब होता है गुच्छती या रतती, एक माला होती है, उसको मैं अपने गरे यानी गले में पहन लूंगी। जो भगवान कृष्ण पहना करते थे उसी माला को मैं गले में पहन लूंगी। ओढ़ी पीतंबर, और मैं पीले वस्त्र ओढ़ कर ले लखुटी, लखुटी यानी लाठी लेकर वन यानी जंगल में गोधन गवारिन संग फिरोगी। गोधन का मतलब गायें, बिल्कुल, और गवारिन का मतलब होता है गायों को चराने वाले के संग यानी साथ साथ फिरूंगी, यानी मैं फिरना चाहती हूं। गोपी भगवान कृष्ण ही बनना चाहती है। भाव तो वो ही मेरो रसकान सो, कवि रसकान कहते हैं कि वो गोपी ये कह रही है कि भाव तो वो ही, मुझे तो वही भाव तो अच्छा लगता है, तेरे कहे सब स्वांग करोगे। जैसे जैसा भगवान श्री कृष्ण करते हैं, तेरे कहे उनके कहे अनुसार सब स्वांग, स्वांग का मतलब रूप को मैं धारण करूंगी। या मुरली, मुरली यानी मुरली जो भगवान कृष्ण बचा देते, मुरलीधर की, मुरलीधर का मतलब भगवान कृष्ण की मुरली अदरान धरी, होठों पर मैंने धारण कर लिया है, अदरा न धरूंगी, अब इसको मैं दूसरी जगह बिल्कुल भी नहीं रख सकती। ये भगवान कृष्ण की जो मुरली है ये मेरे अदरान धरी, मेरे होठों पर मैंने धारण कर ली है, अदरा न धरूंगी, अब मैं इसको दूसरी जगह नहीं रखूंगी। कुल मिला के बात यह है कि गोपी किसी भी सूरत में भगवान श्री कृष्ण का सानिध्य प्राप्त करना चाहती है और वही कारण है कि वो भगवान कृष्ण की वेशभूषा को धारण कर रही है, भगवान कृष्ण जैसा बनना चाहती है। साथियों, आपको पता है हमारे भी रोल मॉडल होते हैं, हम उन जैसा बनना चाहते हैं। तो ये तो प्रेम करती थी किनसे गोपियां, तो बताइए कृष्ण से, तो भगवान कृष्ण जैसा बनना चाहती थी। ये फिर आगे देखिएगा चतुर्थ पद में क्या लिख रखा है, कानिन दे अंगूरी रहीबू, जब ही मुरली धुनी मंद बजे, मोहिनी तानन सो रसकानी, अटी चढ़ा अटी चढ़ी गोदन गए तो गए, तेरी कहो शीघ्रे ब्रज लोगने, काली कहो कितनो समुझिए, मायरी वा मुक्की मुस्कानी, संभारी न जाए न जाए न जाए। गोपियां क्या कर रही देखिएगा, इस सवैये में रसकान ने श्री कृष्ण की वंशी की मनमोहक ध्वनि के प्रभाव <clears throat> को गोपी द्वारा वर्णन किया गया है कि भगवान श्री कृष्ण की मनमोहक मुस्कान कैसी थी, उनकी मुस्कान कैसी लग रही थी। एक गोपी वर्णन करते हुए कह रही है कि काननी दे अंगूरी रही वो, कि हे सखी मुझे भगवान कृष्ण की जो मुरली थी उसकी आवाज ऐसी लग रही थी कि काननी कानों में, दे यानी देकर, अंगूरी यानी अंगुली, रहीबो यानी रहूंगी। भगवान श्री कृष्ण की जो मुरली की मधुर मधुर आवाज थी वो ऐसे लग रही थी कि मुझे अपने कानों में अंगुली देना ही पड़ेगा। जब ही मुरली धुनी मंद बजे, और धुनी यानी ध्वनि, बजे यानी बजाता है। जब भगवान श्री कृष्ण की मुरली की धुन मंद मंद बजती है तो मुझे अपने कानों में अंगुली डालना पड़ता है। कब? जब मुरली धुनी मंद बजे, जब भगवान श्री कृष्ण की मुरली मंद मंद बजती है। मोहनी तानन सो रसकानी, मोहनी मन को मोह लेने वाली, और तानन यानी तानू से, रसकानी कवि रसकान कह रहे हैं। अट्टा चढ़ी, अट्टा यानी महल पर चढ़ी, गोदन एक लोक गीत, गए तो गए, लोग क्या करने लगे, गाने लग जाते हैं। मोहनी तानन सो रसकान, भगवान श्री कृष्ण की जो मन को मोह लेने वाली मुरली है उसकी तानन यानी तानू से अटा चढ़ी, गोपी कह रही है कि मैं तो महल पे चढ़ जाती हूँ। गोदन गए तो गए, और गोदन यानी ब्रज का कोई गीत है वो गाए तो गाए, वरना मैं तो मुरली को सुनती रहती हूँ। टेरी कहो सीगरे ब्रज लोगनी, टेरी यानी पुकार कर या बुलाकर, सिगरे यानी सारे, ब्रज लोगिनी ब्रज के निवासियों को, यानी सभी ब्रज के निवासियों को मैं पुकार कर कह रही हूं। काल ही को कितनो समझाए, कल मुझे आप कितना भी समझा लेना, आज ही बोल रही हूं मैं। काल यानी कल, कितना ही मुझे आप समझा लेना। माई रीवा मुख की मुस्कान, मायरी ये एक मतलब आत्मीयता प्रकट करने का तरीका है। सौगंध खा रही सखी से कि मायरी व मुख की मुस्कानी, उस मुख की मुस्कान को संभारी न जेये, संभाली नहीं जाती, न जेये नहीं जाती, न जेये नहीं जाती। भगवान कृष्ण की मुख की मुस्कान को संभाला नहीं जाता, नहीं जाता, नहीं जाता। इतनी शानदार उनकी मुख की क्या है, मुस्कान है। तो ये इस पद में गोपी क्या कहना चाहती है कि भगवान श्री कृष्ण जब मुरली बजाते हैं तो उनकी मुरली की आवाज़ इतनी सुंदर होती है, इतनी अच्छी लगती है, और जब वो मुस्कुराते हैं ना तो उसकी मुस्कान को संभारी न जे, न जे, न जे, उनकी मुस्कान को संभाला नहीं जा सकता, नहीं जा सकता, नहीं जा सकता। ये सारे के सारे अगर इन चारों के चारों की बात करें तो इसमें अगर आपको विशेष लिखना है तो विशेष में आप क्या-क्या लिखेंगे बता देता हूँ। सभी की भाषा तो कौन सी है, ब्रज भाषा। जितने भी पद्य हैं चारों पद्यों की भाषा तो कौन सी है, ब्रज भाषा। ठीक है, अगर इनमें रस की बात करें तो इनमें रस हो जाएगा सभी में भक्ति रस। ठीक है, अगर हम बात करें यहाँ इसके अंतर्गत गुण की तो इनमें गुण है प्रसाद गुण। अगर सब में बात करें तो ईश्वर के प्रति, ईश्वर के प्रति अत्यधिक श्रद्धा भाव, ईश्वर के प्रति अत्यधिक श्रद्धा भाव, मतलब किसका, रसखान का श्री कृष्ण के प्रति बहुत ज्यादा रस, क्या श्रद्धा भाव इन चारों पद्यों में दिखाई दे रहा है। तो मुझे उम्मीद है कि रसखान एक मुस्लिम कवि होने के बावजूद जिस तरह से उन्होंने भगवान कृष्ण को अपना आराध्य माना, अपना सब कुछ मानकर उनकी उपासना की, भक्ति की, निस्संदेह रूप से भगवान श्री कृष्ण ने उनको श्रीनाथ जी के मंदिर में दर्शन दिया ही होगा, क्योंकि भक्त से भगवान कभी दूर नहीं हो सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि चारों के चारों पद्यांश में विशेष में तो आप ये लिखेंगे, मैंने पूरा का पूरा भावार्थ बता दिया, शब्दार्थ बता दिया। मुझे उम्मीद है कि ये बहुत अच्छी तरह से आपको समझ में आ गए होंगे। अगर नहीं भी आ रहे तो प्लीज़ आप वीडियो को दो दो तीन तीन बार पढ़िएगा। अगर आप दो दो तीन तीन बार पढ़ेंगे तो सौ प्रतिशत ये समझ में आ जाएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। मिलते एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।